हम पर रहे हैं पक्षा 5 का गडित क्या चल रहा है अध्याय 2 में हमने अब तक गुडा कैसे करते हैं व्यदी गडित विदी से भी हमने सीखा अब यहां पर कुछ पैदल दिये हुए है उन्हें हमें सॉल करना है तो कुछ संख्या यहां पर क्या है मिसिंग है तो उसे हमें पूरा करना है जैसे कि 8 से 16 को गुड़ा करने पर इतना आएगा 128 वैसे ही 8 को 900 गुड़ा करने पर जो आएगा उसे हमें बीच में लिखना है क्या होगा इह जो खाली जगा वो हमें भरना है इसी प्रकार से हमें जो खाली जगा उसे भरना है क्या है संख्या 8 गुड़ित 9 9 8 कितना होता है उसे हमें यहां पर लिखना है नव अठे 72 यहाँ पर क्या आएगा 72 वैसे ही 9 से 18 को गुड़ा करके देखना है 16 को 18 से एहले ही एक संख्या को गुड़ा करके वो देगी है 9 18 16 18 आप क्या क्या हैं ईसको पहलती एक संख्या हम दनें संख्या करेंगे फिर दूसरी संख्या को दोनोंस गुड़ा करेंगे जितना है बाट एकों से हमें टोटल करना है चाह थे तीर सट तिर सट की तीन हासी लिमा है यह च्याहा, अट कमार्ट आठ यमाट 8,9,10,11 का और फिर 16 को इसी लिख देना है चेह साथ तुध सोग चीए था कितना है हैं 216 सो यहां में बीच में लिख देना है अब 9 और 18 9 गुणित 18 9 थे 72 की दो हासिल में 7 9 थे 72 9 1 9 10 11 11 117 117 ऐसे ही इसको भी हमें सॉल करना है इसमें देड़ी है 12 गुरित 18 कितना होता है 216 अब 25 गुरित 18 करना है 25 गुरित 12 दस गुरित 12 और 10 गुरित 18 गुरित 10 करेंगे कितना आएगा 12 गुरित 10 करेंगे कितना आएगा 120 12 दाहां 128 दाहां 180 और 25 को अठारा सुगुरा करना है और 12 को 25 से 25 गुरित 18 आठ पंचे 40 के सुर्ण हासीन में यह 4 आठ दुन 16 चार 20 और यह 25 एक सुगुड़ा करने पर 25 को 25 से आएगा 0 5 4 इतना है चार सो पचास वैसे 25 को 12 सुगुड़ा करने 25 गुरित 12 बारा पंचे साट के सुर्ण हासील में इस है बारा दुनी 16 बारा दुनी 24 चोविस 25 26 27 28 29 30 कितना है 300 होगे है सौल ऐसी कुछ और सवाल तुम भी बनाओ और अपने दोस्तों के हल के लिए करने के लिए दो ऐसी कुछ पज़र बनाओ और एक संख्या गुड़ा करके फिर एक आंसर को लिख करके क्या करना है हमें आओ करके सीखे तुम दो अंको वाली संख्या में दो अंको वाली संख्या का गुड़ा करना सीख चुके हो दो अंको वाली संख्या क्या थी अठारा थी उससे हमें दो अंको वाली संख्या 10 को हमने गुड़ा करना सीखा जैसे कि अब यहां क्या करना है दिये हुदारां को द्यान से देखो तुम समझ जाओगे कि तीन अंको वाली संख्या का गुड़ा कैसे करते हैं अब हम तीन अंको वाली संख्या चार सो तीर सट को दो अंको वाली संख्या पंचा अंठावन से गुड़ा करके देखेंगे और देखेंगे कि क्या आता है कैसे करते हैं उसको सीख तो क्या करना है 463 को 58 से गुड़ा करने के लिए पहले 463 गुड़ित 58 58 मतलब की कितना होता है वो 50 धन आठ 58 50 में क्या जोड़ेंगे आठ जोड़ेंगे तो वो 58 हो जाएगा तो इसे दो भागों में तोड़ा है तो 453 को आठ से गुड़ा करना है पहले फिर किया करना है 463 को जो आएगा उसे लिखना है फिर 463 को 50 से आंसळ आंसर में आहे करके देखते है कि 403 गुड़ी 58 क्या किया है वो 58 को दो भागों में तोड़ दिया है 58 बराबर 50 धन 8 अब 50 धन 8 से 436 गुरित 50 धन 8 पहले क्या करना है 436 को 8 से गुड़ा करेंगे फिर 436 को 50 से गुड़ा करेंगे जो आएगा उसे हमें जोड देना है 463 गुड़ा नहीं है 439 बराबर 25 धन 8cus 25 धन 9 धन 8 अब क्याकरना है पचास उगड़ा करना है चार सो तीसट को पचास उगड़ा करना है तो पचास का सून्य को हम यहालिक देंगे फिर पांस इसको उगड़ा करेंगे पांस तिया पंदरा की पांस हासिल में एक शे पंचे तीस तीस एक गतिस की एक हासिल में एक तीन चार पंचे पांचों 20 23 23 इतना है है 23,150 अब क्या करना है इन दोनों को एक दूसरे से जोड देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा 430 गुरित 8 का अंसर मिल जाएगा 58 का अंसर 400 यह है और इसी संक्याव को इससे जोड़ना है 4,5,8,6,2 26,814 आया इतना है आंसर 26,814 इसे हमें गुड़ा करने में असानी होती है वैसे इतीन संक्याव को तीन संक्याव से गुड़ा कैसे करते हैं उससे देखना है तो यहाँ पर क्या दिया है तीन संक्या में क्या करते हैं कि देखते हैं कि कौई संख्या पहले चोटी होगी चोटी है 645 2,73 से चोटी है एक बढ़ी है तो 645 वाले संख्या पहरी को नहीं तोड़के हम छोटी إلى संख्या को तोड़ेंगे 272 77 को तोड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा पहले देखना पड़ीगा इसमें झा करना है इसतानी अमान के रुप में इसको तोड़ रहे हैं तो संख्या को विकसिद करना फिर 770 फिर तीन यह तूड गया तो प्लसप्लस करके 277 धॉस्तार करके इस नंबर को हम क्या करना है? लिखना है प्लैस के रूप में अब तीनों के साथ एक बार गुड़ा करने के बाद तीनों के साथ एक बार घुड़ा करने के बाद दो सेप–बुडा करने के बाद 270 पर आएगा उसे टोटल करना है तो पहले 265-6まだ 265-645 तीननना करेंगे और चाहिए ACE में यहां पर जोड़ रहा है फिर आएगा जो आइगा उससे वही हमारा अंसर होगा बना करके देखते हैं यह तो क्या है यह उदारन है क्या किया है तीनों को एक साथ जोड़ा है तो फहले इस 273 को विस्तार किया है नंबर को जोड करके जोड के लुप में लिखा है तो गुड़ा काई गुड़ा के साथट गुड़ा दिया हुआ है और तीन संख्या का दो संख्या के साथ गुड़ा दिया हुआ है और चयार संख्या के साथ 3 संख्या का गुड़ा भी voud좌 देखते हैं बना करके क्या होता है क्या है 284 गुरित 746 2284 गुरित 746 यह है कोशन में क्या करते हैं पहले इन तीनों को तोड़ने के तोड़ देते हैं पहले छोटे वर संख्या को तोड़ना है उसी विज़ी से बनाते हैं की विक्सित करना है इसका मतलब क्या हो गया 700 धन 40 धन 6 तीनों को जोड़ेंगे कित्ता मिलेगा हमें 246 इसको विस्तार किया है उसी हिससे हमें क्या करना है गुड़ा करना है 2284 गुड़ित 700 धन 40 धन 6 पहले इसका 6 से गुड़ा फिर इस संख्या का 40 से फिर 700 से करके देखते हैं 2284 गुड़ित 6 कितना हैगा 624 की चार हासिल में ही दो 6 6 48 48 49 50 50 की सुनने हासिल में ही पढ़ाच 6 दूनी 12 13 14 15 16 16 17 की साथ हासिल में ही एक 6 दूनी 12 एक तेरा इतना हैं 13704 अब इसी संख्या का 40 से गुड़ा 2284 गुड़ित 40 40 की सुनने कुलिक देंगे फिर 40 से इस सपो गुड़ा चार चुक 16 की 6 हासिल में ही एक चार दूनी 8 आठ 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 नो इतना हैं ग्यानवेजा 306 अब फिर इस संख्या का 700 गुड़ा तो दो आठ चार पुरिस 700 फिर क्या करेंगे जो जो आंसर आया है गुड़ा करने पे चार इस सपो गुड़ा करने पे चार इस सपो गुड़ा करने पे उसे हमें जो देना है शाट तो का जिरो को लिख लेते हैं साट से गुड़ा करेंगे सभी में 7 चुक 24 174 28 28 की 8 हासिल में ही आइक 28 की 8 हासिल में ही 2 है साद दूनी चौधा तोधा पंदरा सूला सुलाक इच्छा हसित में 미ेड साद दूनी चौधा एक संद्रा कितना है इक एक लग शक्रा हजादासर लाग एग लग शपन हजादा रार सब्सक्रान तो इस अभी हम इस अभी को हमें जोड़ना है कि जो आएगा उसे अंसर के लूप में लिखना है 156800 प्लस 91360 प्लस 13704 खोड़ शिक्सओ आर्थ शोला सतरा अथारा की आठ असील में एक शैना है आथारा अठ अथा अच्छेञेन पाज पंद्रास एक शोला की छैना है आंसर 26 18 64 यह हमारा आंसर आएगा अपसी प्रकार से सभी कोश्चन्स को हमें बनाना है ऐसे ही और भी सवाल हल करो अभ्यास करो अपने सिच्छा को दिखाओ यह वारती प्रेश्म एक कुलर की कीमत 4350 रुपय है 19 15 रुपय खर्च होंगे जब एक कीमत एतनी है तो 15 रुपय केमत करने के लिए कहना पड़ेगा पहला कोश्चन बनागर देखते हैं एक कुलर की कीमत क्या दी हुई है 4350 रुपए तो 15 कुलर की कीमत क्या होगी वो हमें पता करना है जब एक कुलर की कीमा 4350 रुपए है तो 15 कुलर की कीमत ग्याद करने के लिए क्या करना पड़ेगा पंदरा को 4350 से गुड़ा करना पड़ेगा तो हमें क्या पड़ा चलेगा कि इसकी एक किलर की कीमत अब इतनी है तो 15 किलर की कीमत क्या होगी हो हमें पड़ा चलेगा पंदरा से क्या करना है गुड़ा करना है इसको 4350 को पंदरा गुड़ी सुन्या सुने, 15, 56, 75, 75, 75, 65, 75, 75, 75, 75, 75, 75, 55, 75, 75, 75, 75, Nowadays 15, 30, 35, 45, 75, 65, 65,ए 35, 22, 25, 75, 65, 65, 65, 65, 65, 어렵 list कितना है यह 65,250 रुपया तब अंद्रा की कीमत क्या होगी 65,250 जब एक किलोर के कीमत कितनी मिली है हमें 4,350 तो 15 किलोर की कीमत कितनी होगी 65,250 रुपय यही हमारा अंसर है दूसरा कोशन क्या कर रहा है एक साइकल के कीमत 19,1975 रुपय है हाई स्कूल की 217 चात्राओं के लिए साइकल खरिदने के लिए कितने रुपय की जड़त पड़ेगी जब एक साइकल की कीमत इतनी है तो 217 की चात्राओं के लिए मतलब 217 साइकल लेना पड़ेगा 217 साइकल की कीमत क्या होगी कुल किटने के लिए, कुल कितने रुपे की जुरत पड़ेगी एक कार खाने में, एक दिन में 4,635 मीटर बनता है बताओ, जन्वरी माहमें उस कार खाने में कितना कपडर बनेगा एक कार खाने में एक दिन में कितना मीटर कपड़ा बनता है उससे पहले लिख cirque देश्रा कोशन है कि एक कार खाने में एक दिन में कपड़ा बनता है कितना 4,635 मीटर कपड़ा बनता है एक दिन में तो पताओ जन्वरी माह में उस कारखानी में कितना कपड़ा बनेगा तो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा पैसे देखना पड़ेगा जन्वरी माह में दिन कितने होते हैं जन्वरी माह में दिन होते हैं कितने होते हैं 31 दिन जन्वरी माह में 31 दिन होते हैं एक दिन में जब एकता मीटर कपड़ा बन रहा है तो जन्वरी माह मतलब कि 31 दिन में कितना कपड़ा बनेगा वो जानने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा 31 दिन को इतने मीटर से गुड़ा करना पड़ेगा तो अब हमें पता चल जाएगा कि 31 दिन में कितने मीटर 32 मतलब कि जन्वरी माह में कितने मीटर हमें कपड़ा मिला 4635 कुरित 31 31 मतलब कि जन्वरी माह का दिन कितने कपड़े कापड़े मसे हम जाने के लिए 35 मा पड़ेगा एक इस सब भी झोड़ा चारके देखते हैं गूड़ा करने पर इतने ही आएका 4,635 ईाइक तीन तीन नौ एक दस की सुन्य हासिल में ही एक चाय कमचा चन्या चाते बारा बारा एक तेरा पांच पांच तीन आठ छै नौ तस ग्यारा बारा तेरा की तीन हासिल में एक तीन एक चार एक इतना इकाईद है सेकड़ा हजाद असर लाग एक लाग त्रालीस हजार तो क्या मिला हमें आंसर जोड़े हैं क्या किये इससे इसको गुड़ा करके इससे इसको गुड़ा किये जब एक से सभी को गुड़ा किये फिर तीन से सभी को गुड़ा किये फिर जो आया उसे जोड़ दिये तो हमें मिला क्या ये अब देखते है अब यही हमारा क्या है जन्वरी माह हमें कितने मीटर कपड़ा बने एक लाग 43,685 मीटर कपड़ा बना एक गोदान में धान से भरे 8,8,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7,7, किलोग्राम धान भरा है क teenage एक उल्कटे किलोग्राम है उसे जाने के लिए पचल तर को इतने होटें गुर्त में भला करेंगे हैं वर कि लोगराम कमें मुंहर्न अपने बिचतक खाते में फूर्टि आप पांच वर्सव में वहां रुपए जमा करेगा मोहन कितने प्रती माह कितने रुपए जमा करता है impress 오늘 फूर इस सा सोपाशास रुपए अच्सो कुछन क्या है कि exista मुहान प्रति माह रुपए जमा करता है कितने रुपए जमा करता है 750 रुपए तो कोशन क्या है बताओ 5 वर्षों में वहा कितने रुपए जमा करेगा पहले देखते हैं पांच वर्षों में कितने माह होंगे वह जाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा पहले देखते हैं कि एक वर्षों में कितना माह होता है एक वर्षों में माह होते हैं कितने माह होते हैं 12 माह है न तो पांच वर्षों में कितने माह होंगे उसे जाने के लिए 12 गुडित 5 करना पड़ेगा 12 गुडित 5 बराबर 12 पंचे 6 मां 5 वर्स में कितने माह हूँ है 60 मां तो 60 महिने में मोहर्ण प्रती माह कितना रूपए जमा करता है 50 रूपए तो 5 वर्स मतलब की 5 वर्स मतलब की 60 माह में कितना वर्स को माह में हम तबदिल करेंगे क्योंकि मोहन का प्रती माह कितना जमा करता है वो दिया हुआ है ना वर्स ने दिया रहता है तो जमा करने तो हमें इसो माह में बदलने की जोरत नहीं पड़ती लेकिन वर्स में कोशन है लेकिन उत्तर प्रशन क्या है कि प्रती माह क कितना जमा करता है वो दिया है तो माह को वर्ष को माह में हमें बदाना पढ़ेगा कितने माह होगे 60 माह तो सार्ष को गुड़ा करने पर हमें पता चल जाएगा कि 5 वर्ष में कितने रुपए उसनी जमा किये किसने मुहन 60 गुरित 750 करना पड़ेगा तो हमें 60 माह मतलब कि 5 वरसे में कित्ते रुपे जमा की मुहन ने वो हमें पता चल जाएगा और ये 750 वो प्रती माह मुहन द्वारा जमा की हुई 80 है 60 का सुन्ने को लिग देते हैं 6 से सभी गुगला करेंगे 6 सुन्ना, सुन्ने 56 का 30 की सुन्ने हासिल में 3, 75, 75 75, 48, 48 45, 59 इतना हैं 59,000 59,000 रुपे वो जमा करता है कौन? मुहन 5 वरसे में कितना रुप? तो मुहन द्वारा माच वर्षों में जमारासी क्या होगी? 59,000 रुपे यह हमारा अंसर होगा है एक निट करेक्षन 7, 56 35, 75 साची का समसल्न चोड़े सका 75, 75, 75, 48, 48 50, 50 साची का 42 होता है साची का 42, 42, 43, 44, 45 कितना है है? 45 45,000 यह क्यावन नहीं 45,000 रुपे आएंगे 48 होता है साची का 42 होता है 42, 44, 45 वैसी ही सभी को यहाँ पर वोरे दिये थे सब तो इसको किलोग्राम से गुड़ा करके हम पटे चले कितना किलोग्राम तहान रखा है और यह वाला यह वाला कोशन क्या है? साची कीमत दी हुई है एक साची की तो 217 चात्राओं के लिए 217 साची का किमत याद करने के लिए 217 को इस रुपे से गुड़ा करेंगे तो हमें आशर मिल जाए अब हमने गुड़ा देखा अब हम क्या देखेंगे? भाग भाग के कोशन कैसे हाल करते हैं? वो हमें देखना है